एपिसोड 2 के एंडिंग में हमने देखा कि डेमन और कॉलिस ने साथ मिलकर क्राप फीडर के खिलाफ जंग छेड़ दी एपिसोड 3 की स्टोरी तीन साल का टाइम जंप लेकर शुरू हुई एलिसन और विसेरिस को एक बेटा हुआ एगॉन और एलिसन और विसेरिस के गिंडम में सबने मान लिया था कि आयन थ्रोन का अगला सच्चा हगदार एगॉन ही है अबिसली राइनीरा इस बात से जरा भी कुछ नहीं थी वो अच्चे से जानती थी कि अववाम और सेवन किंडम के बाकी लॉड्स ने एगॉन दे सेकेंड को अगला राजा मान लिया था सारे यहां एगॉन का दूसरा बड़्डे सेलिबरेट करने आये थे विसेरिस भी फुल आन सेलिबरेशन के मूड में था लेकिन तभी इसके Master of the Ships टाइलेन लेनिस्टर ने आकर राजा को एक अर्जेंट खबर सुनाई कॉर्लेस के स्मॉल कौनसर जाने के बाद शयद टाइलन लेनिस्टर राजा का नया Master of Ships बन गया कॉरलिस और डेमन ने क्रैप फीडर के खिलाव लड़ाई तो छेड़ दी बट सर्प्राइजिंगली स्टेप स्टोंस में जंग लड़ना इन्हें बहुत महेंगा पड़ रहा था स्टेप स्टोंस के छोटे छोटे पहाड़ी आइलेंड पर धेर सारे केउस बने थे एक बर क्राप फीडर के आर्मी केोज में घُजगई तो उन्हें ड्रैगन से डरने की कोई जरूरत नहीं शुरू शुरू में डेमन का ड्रैगन अटेक काम कर गया लेकिन बाद में क्राप फीडर के आर्मी इन दोनों पर भारी पड़ने लगी इस लड़ाई में कॉरलिस को काफी माली नुकसान हुआ टाइलेंड को लगता है के राजा को उनकी मदद करनी चाहिए लेकिन विसरेस को इस लड़ाई में कोई इंट्रेस नहीं कॉरलिस और डेमन ने विसरेस के पीट पीछे जंकी शुरुवात की थी अब जेलो उसके कॉन्सिक्वेंसेस विसरेस को स्टेप स्टोन्स की लड़ाई से जादा चो रेनीरा में इंट्रेस था रेनीरा एगान की बर्ड़े पार्टी बंक मारके गौर्ड सूट के नीचे बैटी पड़ाई कर रही थी लाइव एक्शन स्पॉटिफाई के साथ इसे अंदर जाकर अपने सेल्फ रिस्पेक की धज्जिया नहीं उड़ानी क्वीन एलिसेंड ने रेनीरा को प्यार से समझाने की कोशिश की लेकिन इसके ना मानने पर एलिसेंड ने इसे अपने साथ चलने का ओडर दिया एगउन का बड़े मना ने विसरेस ने रॉयल हंट प्लान किया था रास्ते में विसरेस ने रेनीरा को बताया कि जल्दी इसे भी बच्चा पैदा करने के लिए खुद को प्रिपेर करना होगा ये सुनते ही रेनीरा का खराब मूड और भी जादा बिगड़ गया यहीं हमारी मुलकाद लाइनल स्ट्रॉंग की दो बेटे हार्विन और लारिस से हुई लाइनल स्ट्रॉंग राजा का मास्टर ओफ लॉज है विसरेस के बग्गी से उतरते ही आटो के भाई हॉबट ने इन डारिक लेगउन को सब के सामने अगला राजा बुलाया साकि शुरू से ही सब के दिमाग में ये बात फिक्स हो जाए रनीरा ओक्वर्डली पार्टी में अकेली घूम रही थी यहां साफ जाहिर हो गया कि इदर रनीरा को कोई भाव नहीं देता फिर रनीरा ने अपना गुसा टी पार्टी करने वाली रॉयल और्तों पर निकाला जो स्टेप स्टोंट की लड़ाई को लेकर बिना लॉजिक वाली बाते कर रहे थे लैरिस ट्रॉंग एक एक कलब फूट चुपचा बैठा सब की बाते सुन रहा था लैरिस को मास्टर औफ विस्पर्स भी कहा जाता है इन शौरिस बंदे पर ध्यान रखना बाहर आते ही टाइलेंड के जुड़वा भाई जेसन लैनिस्टर ने रैनीरा को इंडारिकली प्रपोस कर दिया इसने तो रैनीरा के ड्रैगन के लिए अपने इलाके में ड्रैगन पिट बनाने की भी तैयारी कर ली भाई तो धूम के अली से भी आगे निकल गया ये सुनते ही रैनीरा गुस्से में विसरिस से मिलने चली गई वो अच्छे से जानती थी कि विसरिस नहीं जेसन को पट्टी पड़ा कर इसके पीछे भेजा होगा फिर विसरिस और रनीरा के बीच इसकी शादी को लेकर जोरदार जगडा शुरू हो गया जब से रनीरा बालिक हुई है उसे धेर सारे रिश्ते आ रहे थे लेकिन रनीरा ने कभी इस बात को seriously नहीं लिया रनीरा ने विसरिस को साफ साफ बता दिया के उसे शादी नहीं करनी ये सुनकर विसरिस की आवाज और चड़ गई सबके बीच राज और प्रिंसेस को लड़ता देख आटू ने subject change करने की कोशिश की हंटर्स ने जंगल में एक वाइट हार्ट को ट्रैक किया था सफेध हिरन का मिलना एक तरह की डिवाइन निशानी है आटो को लगता है कि ये गौड्स के तरफ से एक साइन है कि एगौन आगे चलके एक अच्छा राजा बनेगा लेगन उसके लिए विसरिस को वाइट हार्ट का शिकार करना होगा रैनीरा को इस सब में कोई इंटरेस नहीं था तो वो घोड़ा लेकर अकीली जंगल में चली गई सर क्रिस्टन कोल्ट पिंसेस के रक्षा करने उसके पीछे चल दिया वाइट हार्ट के शिकार के लिए जेसन ने विसरिस को स्पेशल स्पियर गिफ्ट किया जेसन की बातों से ये साफ जाहिर हो रहा था कि वो और रम के बाकी लौट्स एगॉन को ट्रू एर मानते हैं ये सुनते ही विसरिस की फुल सटक गई विसरेस ने रेनीरा को बस टाइम पस करने के लिए एर नहीं बनाया था उसके पीछे भी एक वजा है इन्हीं खायल में विसरेस भर भर के वाइन पिने लगा जेसन का राजा को खुश करने वाला प्लान बुरी तरह से बैक फायर हो गया विसरेस ने आटो को बताया कि उसे रेनीरा के साथ कोई जोर जबरदस्ती नहीं करनी वो तो बस अपनी बेटी को खुश देखना चाहता है यहीं पर आटो ने विसरेस को सला दी कि भलाई इसी में है कि वो रेनीरा और उसके दो साल के भाई एगॉन की आपस में शादी करा दे विसरेस यहां इंजॉय करने आया था उसे फिलाल इन पॉलिटिकल मैटर्स में नहीं पढ़ना विसरेस को भड़कता देख आटो ने वहां से कल्टी मार ली बट यह लोग विसरेस को इतनी आसानी से नहीं छोटने वाले एक सरदर्द गया नहीं के दूसरा खिद्मत में हाजिर लाइनल को लगता है कि रेनीरा की शादी कॉरलिस के बेटे लेनौर से करानी चाहिए सेम वहीं पावर को बढ़ाने वाला रीजन विसरेस लाइनल को इगनोर करते हैं वे वाइन लेकर बाहर चला गया उदर कोल ने रेनीरा को किसी तरह शांद कर दिया था दिन पर जंगल में भटकने के बाद यह दोनों बॉन फायर का पास बैटे थे रेनीरा को अब भी एक ही बात खाये जा रही थी क्या रहम कभी उसे as a queen accept करेगा तोड़ा सोच विचार करने के बाद क्रिस्टन कोल ने इसे बताया कि of course करेगा क्योंकि उनके पास दूसरा कोई option ही नहीं होगा तब ही उनके उपर एक जंगली बोर ने हमला कर दिया कोल ने रेनीरा को उस बोर के attack से बचा लिया फैमिली में dragon चलाने वाले तो बहुत हैं लेकिन prophecy के सपने देखने वाले काफी कम है विसरिस के इनी सपनों की वज़ा से उसने emma को खो दिया और अब उसे लगने लगा है कि शायद रेनीरा को air बना कर भी इसने कोई गलती कर दी क्योंकि रेनीरा को princess वाली duties की जरा भी परवानी उसे तो हमेशा अपनी मनमानी करनी है विसरिस को जल्दी एक और disappointing खबर मिलने वाली थी जिस हिरन को वो track कर रहे थे वो white heart नहीं बलके एक regular हिरन था विसरिस ने निराश होकर जेसन के दिये भाले से उस हिरन को मार दिया लेकिन इसमें भी राजा को दो बार try करना पड़ा आयंग थ्रोन से मिले जखन की वज़ा से विसरिस को दो उंगलियां काटनी बड़ी इसलिए वो भाले पर मजबूत पकड नहीं बना पा रहा था इंडिकेटिंग के विसरिस अब physically और mentally भी कमजोर बनते जा रहा है रनीरा और क्रिस्टिंसन पहाड़ी के किनारे बैटे view के मजे ले रहे थे कि तब ही वहाँ white heart आ गया क्रिस्टिंन ने तलवार निकाल कर हिरन को मारने की कुशिश की लेकिन रनीरा ने उसे रोक लिया इंडिकेटिंग के अपने power और हक को साबित करने रनीरा को किसी मासूम जानवर की जान लेने की ज़रूत नहीं हो सकता है कि ये old gods का sign हो कि रनीरा ही true heir to the iron throne है खून में लग पर रनीरा सर उठाकर राजा के कैंप में चली गई रनीरा के लाएश शिकार को देखकर हर्विन स्ट्रॉंग काफी इंप्रेस था बाकी सारे हैरान होकर रनीरा को देखने लगे और्टो ने ऐलिसन को पट्टी पढ़ाई कि उसका बेटा एगाउन ही iron throne का असली हकदार है जब तेक एलिसन खुद से ये बाद विसरिस के दिमाग में नहीं डालती उसे ये समझ नहीं आने वाला थोड़ा इच की जाने के बाद एलिसन मान गई एलिसन इसी बाद को डिसकस करने विसरिस के चेंबर में गई थी लेकिन कॉलिस के भाई का भेजा लेटर देखकर इसने टॉपिक चेंज कर दिया कॉलिस के भाई ने डेमन के पीट के पीछे विसरिस से मदद मागी थी एलिसन ने राजा को समझाया कि रम की भलाई के लिए क्रैब फीडर से वो फटाफट बेटा पैदा करकर रनीरा से चुटकारा पाले क्योंकि अगर विसरेस को पावर के लिए शादी करनी होती तो वो एलिसेंड से नहीं लीना से शादी करता फिर विसरेस ने रनीरा से वादा किया कि चाहे कुछ भी हो जाए वो रनीरा को रिप्लेस नहीं करेगा रनीरा का हग उसे मिलकरी रहेगा बड़े इसके लिए रनीरा को शादी करनी होगी अच्छा होगा कि रनीरा अपने क्लेम को और मजबूत करने खुद के लिए कोई स्ट्रॉंग लड़का धूंडे उदर स्टेप स्टोन्स पर हालत बच से बत्तर हुए जा रही थी लेनर को लगता है कि क्रैब फिडर के आर्मी को के उससे निकालने का बस एक ही रास्ता है किसी को तो चारा बनके खुद वाँ जाना होगा लेनर के इसाब से डेमन इस काम के लिए परफेक्ट बेट होगा लेकिन कॉल इसके भाई को लगता है कि डेमन की वज़ा से ही वो ये लड़ाई हार रहे हैं उस पर भरोसा करके कोई फाइदा नहीं तब ही वहाँ डेमन भी आ गया सब के चेरे देखकर ये साफ जाहिर हो रहा था कि अब तो सिपाईयों को भी डेमर पर कॉन्फिडन नहीं रहा इन सबने अल्रेडी हार मान ली थी फिर विसरिस के भेजे मेसेंजर ने सब को खबर दी कि राजा साहब इनके लिए मदद भेज रहे हैं ये सुनते ही डेमन की सटक गई और वो मेसेंजर को ही कूटने लग गया डेमन अकेला बोट में बैटकर क्रैप फीडर के आगे सरेंडर करने चला गया लेकिन जल्दी हम समझ गये कि ये तो बस क्रैप फीडर की आर्मी को के उससे बाहर निकालने की चाल थी डेमन ने मौका देखकर अकेले क्रैप फीडर की आर्मी पर हमला कर दिया फुल अन बॉलियूड प्लस टॉलियूड वन मैन शो लड़ाई माना के एक दो एरोज लग गये लेकिन फिर भी थोड़ा ज़्यादा हो गया कुछी देर में क्रैप फीडर की आर्मी ने डेमन को चारो तरप से घेड लिया क्रैप फीडर दूर खड़ा ड्रैगन्स पर नजर रखे हुए था इसे ये नहीं पता था कि कॉरलिस एके सी स्नेक की आर्मी भी पास खड़ी सब के बाहर आने का वेट कर रही थी मौका देखकर कॉरलिस की फाउज ने क्रैप फीडर की आर्मी पर हमला कर दिया लैनोर अपने ड्रैगन सी स्मोक पर बैठा उपर से सब पर आग बरसाने लगा क्रैप फीडर ये देखकर फॉरण गुफा के अंदर भाग गया देमन भी उसके पीछे चला गया कुछ देर बादी डेमन क्रैप फीडर की 50% आफ बॉड़ी लेकर गुफा से बाहर चला आया सब के लिए एक खुला मैसेज कि डेमन टार्गेरियन को हलके में मत लेना और यहां होता है एपिसोड 3 खतम एक दो चीजे छोड़ कर मुझे ही एपिसोड अब तक का सबसे बेस्ट एपिसोड लगा हम तो शोरणर्स ने क्रैप फीडर को बड़ा विलन बना कर बुक से अलग जाने का रिस्क नहीं लिया होपफुली आपके प्रॉब्लम्स भी क्रैप फीडर के करेक्टर आर्क की तरह ही हो शुरू होते ही खतम हो जाए अल्राइट तस इपर नाव अगर आपके वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक चेल और सब्सक्राइब पर मोर वीडियो लाइक दिस मैंने ऐसे और भी वीडियो बनाए जिनके लिंक्स आपको दिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे थैंक यू बिर मच पर वाचिंग और आम होपिंग तो सी यू इन माइ नेक्स्ट वन